Hello friends, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर और आज हम आपके लिए लेकर आए हैं सूजी का बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और tasty nasta. जब भी आपको छोटी मोटी भूख लगे तो आप इस नाश्ते को बनाकर खा सकते हैं। खाने में ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और tasty होता है और बनाना भी इसे बहुत ही आसान है। तो चलिए फ्रेंड, बिना किसी देरी के फटाफट से इस नाश्ते को बनाना स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से सब्सक्राइब कर ले। साथ में जो घंटी आती है उसे भी ज़रूर प्रेस कर दे ताकि हमारे चैनल पर जब भी नई वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन यानी कि मैसेज आपको मिल सके और आप फटाफट से वीडियो को वॉच कर सके। तो चलिए फ्रेंड, बिना किसी देरी के फटाफट से इस चटपटे से नाश्ते को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड, इस नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले लेंगे हम एक चौथाई कप जितनी सूजी। तो सूजी आप मोटी या महीन कोई भी दाने के इस्तेमाल कर सकते हैं, जो भी आपके घर में हो। तो सबसे पहले एक बोल ले लेंगे और अपनी सारी सूजी को हम इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे। तो अब हमने जितनी सूजी ली है उसका डबल हम इसमें ऐड करेंगे आटा। तो यहाँ पर हमने गेहूँ का आटा लिया है, आप चाहें तो मैदे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद अपने आटे में हम ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक। इसके साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई चम्मच जितनी अजवाइन। अजवाइन का टेस्ट इस नाश्ते में बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है और डाइजेशन के लिए भी काफ़ी अच्छी होती है। इसके साथ ही अपने नाश्ते को थोड़ा सा स्पाइसी बनाने के लिए हम इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई चम्मच जितना रेड चिली फ्लेक्स और दो छोटे चम्मच जितना हम इसमें ऐड करेंगे रिफाइंड ऑयल। आप चाहें तो कोई भी ऑयल ऐड कर सकते हैं इसमें। तो सारी चीज़ों को पहले हम ड्राईली अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो बस दो छोटे चम्मच के करीब ऑयल डालना है। अगर आप ऑयल नहीं खाते हैं तो आप इसकी जगह पर घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सारी चीज़ों को हमने हाथों से अच्छे से मिक्स कर लेना है। उसके बाद हम इसमें पानी डालेंगे। तो पानी डालते समय आपको ध्यान रखना है, इसमें आपको थोड़ा सा पानी ज़्यादा डालना है क्योंकि हम इस आटे को थोड़ा सा सॉफ्ट लगाएंगे। क्योंकि हमने यहाँ पर सूजी का इस्तेमाल किया है तो सूजी को फूलने के लिए थोड़ा सा पानी की रिक्वायरमेंट होती है। तो यहाँ पर हमें आटे को अच्छे से मोड़ कर इस तरह से रख देना है ताकि हमारी जो सूजी है वो अच्छे से फूल जाए। तो देखिए, इस तरह का सॉफ्ट आटा आपको लगा कर तैयार कर लेना है। तो यहाँ पर आटा हमारा लगकर तैयार हो चुका है। तो इसे अब हम रेस्ट पे छोड़ देंगे, तब तक कि अपनी हम स्टफिंग की तैयारी कर लेंगे। तो स्टफिंग बनाने के लिए हम इस्तेमाल करेंगे आलू, जो कि हम सभी के घरों में होते हैं। तो यहाँ पर हमने दो मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू लिए हैं। तो इस तरह के महीन वाले कद्दूकस से अपने आलू को हम अच्छे से कद्दूकस कर लेंगे। इससे हमारे आलू के अंदर बिल्कुल भी लम्स नहीं रहेंगे। आप चाहें तो आलू को हाथों से भी मैश कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने दोनों आलू को अच्छे से कद्दूकस कर लिया है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे एक बारीक कटी हुई प्याज। अगर आप प्याज नहीं खाते हैं तो आप प्याज को स्किप कर सकते हैं, लेकिन प्याज का टेस्ट इस नाश्ते में बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे दो से तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्च और खूब सारा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। इन सभी चीज़ों को डालने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई चम्मच जितना भुना हुआ ज़ीरा पाउडर। इसके अलावा हम इसमें ऐड करेंगे एक बड़ा चम्मच जितना गरम मसाला पाउडर। इससे हमारे नाश्ते में बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आएगा और थोड़ा सा एक्स्ट्रा स्पाइसनेस के लिए हम इसमें ऐड करेंगे काश्मीरी लाल मिर्च। ये बिल्कुल भी तीखी नहीं होती। और खटास के लिए हम इसमें ऐड करेंगे आधा नींबू का रस। आप चाहें तो यहाँ पर अमचूर पाउडर या फिर चाट मसाले का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सारी चीज़ों को हम अच्छे से आलू में मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर हमारी ये चटपटी सी और क्विक और आसान सी स्टफिंग बनकर रेडी हो चुकी है। इसमें आपको और भी कुछ ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर स्टफिंग बनकर रेडी हो चुकी है। तो इसे अब हम साइड में रख लेंगे और अब अपने आटे को चेक कर लेंगे।
तो आटे को रेस्ट करते हुए तकरीबन पाँच मिनट हो चुके हैं और हमारा आटा काफ़ी अच्छे से सेट हो चुका है। आप देख सकते हैं सूजी काफ़ी अच्छे से फूल गई है। जब सूजी हमारी फूल जाती है तो हमारा जो आटा है वो थोड़ा सा हार्ड हो जाता है। तो इसी तरह का आटा आपको लगाकर तैयार करना है इस नाश्ते के लिए। तो आटा लगकर तैयार हो चुका है। तो अब अपने नाश्ते के लिए हम एक स्लरी तैयार करेंगे। इसके लिए हम एक बोल ले लेंगे और इसमें हम ऐड करेंगे एक चौथाई कप जितना चावल का आटा। आप चाहें तो यहाँ पर गेहूँ के आटे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन चावल के आटे से बहुत ही अच्छा सा क्रंच आता है। तो जितना हमने चावल का आटा लिया है उसका हाफ हम इसमें ऐड करेंगे कॉर्नफ्लोर। ये हमारे नाश्ते में बहुत ही अच्छे से क्रिस्पनेस लाता है और नाश्ता बहुत ही ज़्यादा लंबे समय तक क्रिस्पी बना रहता है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई चम्मच जितना साबुत जीरा। स्पाइसनेस के लिए हम इसमें ऐड करेंगे आधा छोटा चम्मच जितना रेड चिली फ्लेक्स। स्वाद अनुसार हम इसमें ऐड करेंगे नमक और एक बड़ा चम्मच जितना हम इसमें ऐड करेंगे सफ़ेद तिल। इससे हमारे नाश्ते में बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है। लास्ट में हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी फ्रेश बारीक कटी हुई हरी धनिया और इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो सारी चीज़ों को ड्राईली मिक्स करने के बाद अब हम इसमें एक चौथाई कप जितना पानी डालेंगे और पानी डालकर हम इसकी एक अच्छी सी स्लरी तैयार करेंगे। स्लरी हमारी बहुत ज़्यादा गाढ़ी भी नहीं होगी और बहुत ज़्यादा पतली भी नहीं। तो देखिए इस तरह से आपको इस स्लरी को बनाना है। तो यहाँ पर हमारी स्लरी भी रेडी हो चुकी है। तो इसे अब हम साइड में रख लेंगे और फटाफट से अपने नाश्ते को बनाने के लिए आटा ले लेंगे। तो अपने आटे को हम बोल से निकाल लेंगे और इसे हम दो भाग में डिवाइड करेंगे। इसे हम हाथों से इस तरह से अच्छे से चिकना करते हुए लोई बना लेंगे। तो अब अपनी लोई को हम अच्छे से बेलेंगे। इसमें आपको सूखा आटा लगाने की ज़रूरत नहीं है, आप चाहे तो थोड़ा सा ऑयल लगा सकते हैं। तो यहाँ पर इस तरह से आपको इसे बेलना है। तो जितना पतला हो सके उतना पतला आप इसे बेल सकते हैं और जितना बड़ा हो सकता है उतना बड़ा आप इसे बेल सकते हैं। तो देखिए इस तरह से आपको इसकी एक बड़ी सी रोटी तैयार करनी है। तो रोटी की कोई भी आपको एक इक्वायर शेप नहीं देनी है, जिस तरह से भी आप बेल सकते हैं आप बेल लें इसे। बस मेक श्योर कीजिएगा कि कहीं से ये मोटी और पतली ना हो। इसके बाद हमने जो अपनी स्टफिंग तैयार की है उसे हम ले लेंगे और इस तरह से एक से डेढ़ चम्मच के करीब स्टफिंग को हम इसके ऊपर रखेंगे और इसे हम रोटी के चारों तरफ अच्छे से स्प्रेड करेंगे। तो इस स्टफिंग को हमने देखिए चारों तरफ अच्छे से इवनली स्प्रेड कर दिया है। तो अब इसे हम फटाफट से रोल करेंगे। तो इसे रोल करते समय आपको ध्यान रखना है कि इसे आपको थोड़ा सा हल्का ही रोल करना है, बहुत ज़्यादा टाइट रोल नहीं करना है, वरना ये आपस में चिपक जाएगी और इसकी जो लेयर होगी वो बिल्कुल भी विजिबल नहीं होगी। तो इस तरह से हल्के हाथों से आपको इसे अच्छे से फोल्ड कर लेना है और इसकी साइड को आपको कट कर लेना है और इसके बाद इस तरह से आधा आधा इंच की दूरी पर आपको इसे कट कर देना है। तो इस तरह से आपको इस नाश्ते को बनाना है। बहुत ही अच्छा सा शेप बनकर तैयार हो गया है। तो देखिए इस तरह से आपको अपने सारे नाश्ते को बनाकर रेडी कर लेना है। खाने में ये बहुत ही ज़्यादा tasty लगता है और इसे बनाना भी बहुत ही आसान है। तो देखिए इस तरह से अपने सारे नाश्ते को बनाकर रेडी करेंगे। तो यहाँ पर हमने अपने सारे नाश्ते को बनाकर रेडी कर लिया है। तो चलिए आप फटाफट से इन्हें फ्राई करेंगे। तो यहाँ पर हमारी स्लरी थोड़ी सी गाढ़ी लग रही है तो इसे हम थोड़ा सा पतला कर लेंगे। तो चलिए फटाफट से अपने नाश्ते को बनाते हैं। तो यहाँ पर एक पैन में थोड़ा सा तेल गर्म होने के लिए रख देंगे। जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा अपने नाश्ते को पहले हम स्लरी में डिप करेंगे, उसके बाद एक एक करके तेल में डाल देंगे और गैस की फ्लेम मीडियम रखेंगे। मीडियम फ्लेम पर ही हम इसे कुक करेंगे। ये बिल्कुल भी फटेंगे नहीं और बिल्कुल भी पैन पे चिपकेंगे नहीं। तो देखिए इस तरह से आपको एक एक करके नाश्ते को इसमें ऐड करना है।
नाश्ते को हम मीडियम फ्लेम पर ही पकाएंगे ताकि हमारा नाश्ता अंदर से भी अच्छे से कुक हो और इसके अंदर बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आए। तो देखिए इस तरह से आपको एक साइड से इसे पलट देना है। जब ये एक साइड से अच्छे से क्रिस्पी हो जाता है तो ये खुद ब खुद पैन को छोड़ देता है। आप देख सकते हैं बिल्कुल भी चिपकता नहीं है पैन में, क्योंकि हमने इसमें सूजी भी ऐड करी है। तो ये नाश्ता बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी है और इसका जो कलर है वो भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। तो देखिए यहाँ पर हमने अपने सारे नाश्ते को पलट दिया है। तो जो भी स्पेस बचा है उसमें हम और नाश्ते को फिल कर देंगे और इसे भी हम अच्छे से पकने देंगे। तो जब आपको लगे कि ये अच्छे से अंदर से फूल गया है, यानी कि अच्छे से कुक हो गया है, जब ये कुक हो जाता है तो ये अंदर से अच्छे से फूल जाता है। ये साइन है कि हमारा नाश्ता अंदर तक अच्छे से कुक हो चुका है। तो अब अपनी गैस की फ्लेम को हम हाई कर देंगे और हाई फ्लेम पर हम इसे अच्छे से कलर आने तक फ्राई करेंगे। तो जब आपको लगे कि ये दोनों साइड से काफ़ी अच्छे से क्रिस्पी हो गया है, उसमें बहुत ही प्यारा सा कलर आ चुका है, तो आपको इसे तेल से बाहर निकाल लेना है और आपको बाकी बचे नाश्ते को भी इसी तरह से फ्राई कर लेना है। तो चलिए फ्रेंड फटाफट से अपने सारे नाश्ते को बना लेते हैं। तो फ्रेंड्स बनकर तैयार हो चुका है हमारे गेहूं के आटे और सूजी का ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और tasty nasta. आप देख सकते हैं ये देखने में कितना ज़्यादा क्रिस्पी है, खाने में उससे भी ज़्यादा tasty है और बहुत ही ज़्यादा healthy है, क्योंकि हमने इसमें सूजी और गेहूं का आटा इस्तेमाल किया है और मात्र दो आलू से हमारा ये नाश्ता बनकर तैयार हो जाता है। तो ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और हमें कमेंट पे बताइएगा कि आपको हमारी आज की चटपटी और क्रिस्पी सी recipe कैसी लगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। हम मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही नई मज़ेदार रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Bye bye and take care and thanks for watching.